इस वक्त की एक बड़ी खबर आ रही है और वो बड़ी खबर ये है कि हमने आज सुभी आपको बताया था कि CDS विपन रावत का चौपर क्रैश हुआ था और जो जानकारी इस समय निकल कर सामने आ रही है वो ये है कि डिफेंस मनिस्टर राजनाथ सिंग जो है वो इस बारे में कल पार्लिमेंट में ब्रीफ करेंगे कि पूरा ब्योरा जो है वो कल देंगे खबर ये आ रही थी कि थोड़ी देर बाद जो है डिफेंस मनिस्टर राजनाथ सिंग जो है वो इसके बारे में ब्रीफिंग करेंगे लेकिन जो इस वक्त का लेटस्ट अपडेट है वो लेटस्ट अपडेट ये है इडियस विपनरावत का जो चौपर क्रैश हुआ था जिसमें 14 लोग सवार थे और जिसमें से जो खबर आ रही है वो ये है कि 11 लोगों की फिलहाल मौत हो चुकी है लेकिन फिर भी इस पर एक ब रक्षामंत्री राजनाथ सिंग जो है वो कल पारलिमेंट में इस पर ब्रीफिंग करेंगे इस से पहले जो है रक्षामंत्री राजनाथ सिंग सीडियस विपनरावत के घर पर गए उनकी सुपुतरी से वहां पर मिले हैं सौथ ब्लोग भी पहुँचे राजनाथ सिंग और और वहंपर आर्मीची फेननर्वशने से उन्होंनेymphaden की बाचीत की और तक में जानकारी इकठा करी और फिल्हाल अभी भी राजना सिंग सौद कुल्वें मैं आर्मी चेफ एनन नर्वरने के साथ वहां पर बाची चल रही है और ज्यादा जानकारी जो है वो इकठा कर रहे हैं और आपको मैं ये बता दूँ कि ये बहुत ही दुखत समाचार हमने जब आपको बताया था और उसके बाद हमने आपको वीजुल्स भी दिखाये थे कि किस प्रकार से उस चौपर में जो है वो आग लगी हुई थी और जब शुरुवाती खबर आई थी तब ये खबर थी कि चार लोग जो है वो वहां पर उस चौपर में थे जिनमें से तीन को रेस्क्यू किया गया था और एक को रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही थी धीरे जैसे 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 जानकारी आती रही वैसे ही जानकारी जो है वो ये सामने निकल कर आई कि जो 14 लोग थे उनमें से 11 लोगों के शव बरामत हुए हैं लेकिन उमीद जो है अभी भी यही है कि विपन रावत CDS विपनरावत जो है वो सही सलामत हो सुरक्षित हो और इसके लिए जो है वो समूचा भारत जो है वो इस समय वो दुआ कर रहा है कि CDS चीफ जो है विपनरावत वो सही सलामत हो और जल्द से जल्द स्वस्त होकर फिर से अपना काम का जो है वो समहाले ब्रीफिंग जो थी व वो राजनाथ सिंग् द्वारा जो खबर है थी कि थोड़ी देर बाद निकल कर सामने आ रहा है वो यह थी आज देनी थी वह ब्रीफिंग करेंगे sणसत में राजनाथ सिंग् जो है वो CDS विपनरावत के चोपर क्रैश होने के बारे में जो तमाम जानकारी जो है वो कल देंगे ये इस समय का लेटस्ट अपडेट है कि राजना सिंग रक्षा मंत्री द्वारा जो ब्रीफिंग संसद में आज देनी थी वो अब ब्रीफिंग कल देंगे उमीद करते हैं कि CDS विपनरावत इस समय सुरक्षित हो इलाज चल रहा है उनका और सुरक्षित हो और जल से जल स्वस्थ होकर एक बार फिर से अपने पत को समहा ले अब लोग देखते हैं अरली पूस्ट कामरामेन गगन के साथ देव ठाकूर जमू